दोस्तों, हम जब भी अपने whatsapp को लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर एक ओटीपी आता है। अगर हम यहाँ पर ओटीपी एंटर करते हैं तभी हम अपने whatsapp को लॉगिन कर सकते हैं। मतलब ये है कि विदाउट ओटीपी के whatsapp लॉगिन नहीं कर सकते। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है डोंट रिसीव कोड, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, एक एसएमएस का और एक कॉल करने का। तो करना क्या है आपको, अगर आप किसी भी व्यक्ति का whatsapp अपने मोबाइल में लॉगिन करना चाहते हैं यानी हैक करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना है आपको, मैं आपको बताता हूं। ओके, तो यहाँ पर देखो एक ऑप्शन होता है कॉल करने का, आपको यहाँ से कॉल पे क्लिक करना है। आप जैसे ही कॉल में पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर जो भी नंबर एंटर करोगे, मैं आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पर जो भी नंबर एंटर करोगे, मतलब आपको जिसका भी whatsapp हैक करना है वो नंबर आपको सबसे पहले यहाँ पर इस तरह से एंटर करना है। नंबर एंटर करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको डोंट रिसीव कोड पे क्लिक करके यहाँ से आपको कॉल में पे क्लिक करना है। अब गाइस देख लीजिए, यहाँ पर ये नंबर तो आपका नहीं है, यहाँ पर आपके पास कॉल नहीं आएगा। बट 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 मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे सीधी आपके नंबर पर कॉल आएगी। कंपनी कॉल करेगी इस नंबर पर, बट कॉल आपके नंबर पर आएगी। कैसे, वही हम जानने वाले हैं। सबसे पहले आपको उसका मोबाइल लेना है जिसका आप whatsapp हैक करना चाहते हो। बस आपको एक सेकंड के लिए आप उसका मोबाइल ले लीजिए। उसका मोबाइल लेने के बाद आपको यहाँ डायल पैड में आना है एंड यहाँ पर स्टार टू वन स्टार एक कोड टाइप करना है। उसके बाद आपको अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर देना है, जो मोबाइल नंबर आप यूज़ कर रहे हो। ओके, ये नंबर एंटर करने के बाद आपको हैश लगा देना है, देन इसको यहाँ से डायल कर देना है। इस कोड से क्या होगा कि कॉल फॉरवर्डिंग एक्टिव हो जाएगी। अब जब इस नंबर पर, यानी जिसका आप whatsapp हैक करना चाहते हो, जब उसके नंबर पर कॉल फॉरवर्डिंग एक्टिव हो जाएगी तो जो भी व्यक्ति उसको कॉल करेगा तो कॉल उसके नंबर पर नहीं जाएगा, बल्कि उस नंबर पर आएगा जो आपने यहाँ से ये वाला कोड यूज़ करके नंबर टाइप किया है, उस नंबर पर कॉल आएगा। तो आपको यहाँ पर यहाँ पर जो आपने कोड टाइप कोड के बाद आपको अपना नंबर लगाना है, देन यहाँ पर आपको डोंट रिसीव पे क्लिक करके कॉल में के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
किया है।
उसके बाद क्या होगा कि कंपनी इस नंबर पर कॉल करेगी जो आपने whatsapp पर लॉगिन करने के लिए डाला है। बट वहाँ पर क्या होगा, कॉल कंपनी करेगी उसको, लेकिन आपने कॉल फॉरवर्डिंग को एक्टिव किया है, इसके कारण कॉल उसको ना जाके आपके नंबर पर आ जाएगी। आपके नंबर पर कॉल आएगी और कंपनी आपको ओटीपी देगी एंड यहाँ पर आप इजीली ओटीपी को फिल करके अपने whatsapp को लॉगिन कर सकते हैं किसी और के मोबाइल नंबर से। इस तरह तो इस तरह से आप किसी का भी whatsapp अपने मोबाइल में लॉगिन कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।
दोस्तों अगर आपको इतनी से भी प्रॉब्लम आती है इस ट्रिक को यूज़ करने में तो आप हमें comment बॉक्स में बता देना, हम आपके लिए एक और नई ट्रिक लेकर आएंगे whatsapp के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and या इंजॉय।